Hello everyone, I am Zeeshan and welcome back to my channel. फेंज जैसा क्या संडे है और संडे को मैं क्योंने टाइब वीड़ अप्लोड करता अपने यूटूब चैनल पर क्योंकि लोट्स अफ कमेंट्स मुझे मिलते हैं मेरे यूटूब चैनल से फेंज बहुत से लोग हैं जो मुझे कहते हैं कि अपना कॉंटेक नंबर दीजे मैं आपसे बात करना चाहता हूँ तो उनको यही मैं सजेशन देता हूँ प्लीज फॉलो करें मेरे इस्टाग्राम को और लिंग में डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ जाके वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हैं जो भी क्योरी रहेगी आप बिंदास पूछी मैं उसका रिप्लाई जरूर दूँगा सो चलिए कमेंट स्कूर बढ़ते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं सो फैंज जैसा कि फर्स कमेंट यहां मैं पढ़ पा रहा हूँ जिनका नाम है दीपक ज्छा इनका कहना है भाईया मैं 15 डे से काम कर रहा हूँ क्या क्या काम होता है, बताई प्लीज, I don't know की कहां आप काम कर रहे हैं बट मैं CA को लेता हूँ, as a CA प्रहुज में क्या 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 काम होता है मैं यह जरूर बताना चाहूँ आपसे देखिए अगर CA practice accounting field में है taxation field में है तो आपको accounting भी करना है taxation भी काम करना है अब इसमें क्या होता है मैं आपको details में बताना चाहता हूँ देखिए बहुत लोगा Q&A क्योई होता होगा कि CA firm में क्या काम होते हैं तो यह बताना चाहता हूँ देखे, CA firm में आप accounting भी करते हैं और taxation भी कर सकते हैं लेकिन ये बात नहीं है कि बहुत से CA सिर्फ taxation की और अपना रुप करते हैं सिर्फ taxation का काम करते हैं बस accounting नहीं करते हैं लेकिन बहुत से CA हैं जो प्रेक्टिस में अपना accounting का भी काम करते हैं यूनों, डेटर्स और क्रेटर्स के रिकनसाइल होती है, ये सारी चीज़े इंट्रियां होती है, आपको समझ होनी चाहिए, अगर आप एक काउंटिंग फिल्ड में है, मैं टेक्सान की बात नहीं कर रहा हूं, अगर आप एक काउंटिंग फिल्ड के अंदर है, तो आपको इ ये सब भी आपको देखना होता है, कि कौन सा यूनों, पेबल है, कौन किस से हमें रिसीव करना है, किसको हमें पे करना है, अगर आप माल सेल कर रहे हैं, तो आपको रिसीव करना है, अगर आप माल परचीज कर रहे हैं, अगर माल परचीज कर रहे हैं, ये सारी चीज़े को आपको proper आनी चाहिए है और बात हम taxation की का लेते हैं कि सबसे पहले तो आपका जो taxation में काम जादा होता है जो overloaded होता है वो GST का होता है and second thing जो main एक साल के अंदर आता है वो हम income tax उसको कहते हैं जो एक साल में आप file करते हैं लेकिन जो GST है वो आपको monthly file करना होता है and second thing ये भी है कि TDS भी आ जाता है अगर आपका जो भी आप जिस client को लिए हैं या फिर आप जिस client का काम कर रहे हैं उसकी turnover क्या है या फिर वो किस base पर काम कर रहा है किस purpose पर काम कर रहा है क्या वो applicable है TDS के direct अंदर आता है ये भी बहुत ही जादा जरूरी है अगर आप TDS पर work कर रहे हैं तो अगर करना चाहते भी है तो ये जानना बहुत ही जरूरी है क्या मैं TDS के direct अंदर आता हूँ क्या मुझे काटना TDS जरूरी है ये भी चीज़े देखना होता है बट अगर GST आपके पास है आपके पास नंबर है तो आपको GST को भरना बहुत ही जरूरी है वो चाहे निल ही क्यों फाइल ना कर रहे हों अगर आप GST नंबर आप निकाल लिए है तो आपको return फाइल करना बहुत ही जरूरी है अब हम यह समझ लिए कि CFM के अंदर I think होता है क्या है मोटा मोटी में बता दिया डीपली हम चाहेंगे तो बहुत से ऐसी काम होते हैं जो अक्चल में बताऊंगो तो आपको समझ भी नहीं आएगा बट मोटा मोटी जो होता है रेगुलर काम होते हैं वो मैं आपको शेर कर दिया तो दूसरा कमेंट सी है जिनका नाम है शिव शंकर परजापती इनका कहना है कि सान नॉर्मल एकाउंटेंट को ओनलाइन वर्क कैसे मिल सकता है पार्ट टाइम वर्क प्लीज टेल मी देखे ओनलाइन वर्क करने से पहले हमें ओफलाइन वर्किंग का नॉलिज होना बहुत ही ज़रूरी है ठीक है अब यह नहीं हमारा बेसी मजबूत नहीं है और हम चले बिल्डिंग बनाने यह तो ऐसी बात होगी क्योंकि जब तक हमारा foundation अच्छा नहीं होगा तो हम अच्छे से कोई भी तरीके से हमारा जो बिल्डिंग है क्योंकि एक new अच्छी रखी जाती है एक बड़े बिल्डिंग के लिए क्योंकि अगर height आपको लेना है तो आपको new अच्छा रखना होगा तो same thing यही है अगर आपको online work करना है कोई client online hire करना है तो उसके बारे में बहुत ही ज़रूरी है जाना जो चीज आप करने जा रहे हैं जो चीज आप सीखने जा रहे हैं जैसा कि आपने बोल दिया sir accountant, normal accountant को online work कैसे मिल सकता है part time work कैसे मिल सकता है और इसमें part time भी include है अगर आप सोच रहे हैं part time job करना तो आपको पहले offline work जो है full time उसे करना बहुत ही ज़रूरी है यह सारी चीज़ें आपको online working को अगर आप बढ़ावा दे रहे हैं आप करना चाह रहे हैं तो यह सब चीज़ें बहुत ही ज़रूरी है आपको confidence होना यह सोच रहे हैं part time work कैसे कर सकते हैं तो पहले full time आपको करना हो आप सोच रहे हैं कि एक client hire किया जाए online और उसे हम part time घर पर करें तो पहले तो यह समझना होगा अगर आप आप अज़ फ्रेशर हैं आप सोच रहे हैं कि अचा बहुत लोग की mentality फ्रेशर भी होती है कि मैं as a fresher हूँ मुझे मैं टैली सीख लिया हूँ मेरे पास certificate आ गया क्या मुझे job मिल सकता है online और पार्ट टाइम भी बहुत लोग ऐसे पूछते हैं सवाल तो मैं उनसे यही कहना चालता हूँ अगर आपको पार्ट टाइम job करना है तो पहले आप practical कहीं कर लिजे वरना आपका pop-up हो जाएगा ठीक है तो चलिए next comment को और बढ़ते हैं जिनका नाम है आजम खान इनका कहना सर मने 1.6 यर तक C1 अंडर में work किया है मुझे job मिल सकती है कैसे मिलेगी आप experience लेते हैं कई साल तक experience लेते हैं बहुत तो ऐसे लोग है जो काम करते रहेते लेकिन क्या करते उनको खुद को नहीं पता लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए आपको समझ होनी चाहिए हम मैं क्या कर रहा हूं कि मैं एक target बिठा लो इक साल में मुझे ये सारी चीज़े आ जाने चाहिए ये एक target बिठा के आप काम करेंगे कहीं सीखेंगे तो हम्शोर कि आपब एक क्यों टार्गेट बिठाना चोड़ चोड़ टार्गेट से आप बड़े बड़े टार्गेट को आप चीप कर सकते हैं ठीक है तो अब यह मेंटर नहीं करता आप एक साल करो दो साल करो क्या मैं जॉब के लिए कोई बड़े फॉर्म के अंदर यो बड़ी कंपनी के अंदर तो नॉलेज का होना बहुत ही ज़रूरी आप क्या सीखे वह मेंटर करता आप कितना टाइम बिता है वह मेंटर नहीं करता ठीक है चलिए अब लास्ट कमेंट्स यह है और आई होप सो आपको अंडेस्टेंडिंग बिप्ड查 करने के बार वर्क वां कर सकते हैं औनलाइन का दिखी वह मैंने बोला कि ओन लाइन लग टेली करस कर लेते हैं शीख लेते हैं सडिपिट आजाती है फिर उनको यह समझ में आता है क्या मुझे जॉब मिल सकती है उसलाइं तो मैडम मैं आब सभी से कहना चाहता प्यारे प्यारे उनको मैं कहना चाहता हूं टेली कोर्स करने बाद work from home कर सकते हैं यह देखी बहुत ही अपने में ही कोई जवाब नहीं है इसका क्योंकि आपको जमीनी work करना होगा जमीनी work क्या आपको कहीं जाके practice करना होगा किसे CA का अंदर किसे accountant का अंदर आपको practice करना marketing जो होती है accounting उसे आपको पहले करना होगा and then आपको work from home भी मिल सकता है clients भी hire कर सकते हैं वो सारी चीज़े कर सकते हैं अगर आपके पास knowledge है so आप लोग सुचते हैं कि टेली course करने के बाद क्या मुझे work from home मिल जाएगा तो पहले आप जमीनी work कीजिए आप कहीं सीखिए समझीए और उसे करने की कोशिश कीजिए क्या मैं eligible हूँ घर पर बैट कर काम करने के लिए यह बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि confidence होना बहुत ही यार मैंने गलत हो लिया तो ऐसा होता है तो don't worry यार सब कुछ लोग कर सकते हैं बट अपने उपर भरोसा रखो patience रखो hard working के साथ साथ आप you know smart working करना सिखो कब तक hard working करेंगे hard working वही करता है जिने smart working में भरोसा नहीं रहता smart working बहुत ही ज़रूरी है life को you know एक अच्छा moment देने के लिए ठीक है तो I hope so आप लोग को जो भी मैं समझाया हूं अच्छे से समझ में आ गई होगी and उसके साथ साथ जो भी मेरे नए viewers है वो मुझे subscribe कर ले क्योंकि ऐसे ही मैं knowledge देता रहता हूं from my experience और मेरी video को share उन लोगो बनाना चाहते हैं जो अभी टैली सीख रहे हैं या फिर अभी you know job के लिए वो you know कहीं apply करने वाले हैं उन्हें जरूर शेर करें ताकि उन्हें भी कुछ knowledge मेरे from my experience तो मिलते हैं next video में और तब तक के लिए take care